निर्गमन अद्धियाए पांच इसके पश्चात मुसा और हारुन ने जाकर फिरोन से कहा इसरायल का परमेश्वर यहोवा यो कहता है कि मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे कि वे जंगल में मेरे लिए परवतरे फिरोन ने कहा यहोवा कौन है कि मैं उसका वचन मान कर इसरायलियों को जाने दू मैं यहोवा को नहीं जानता और मैं इसरायलियों को नहीं जाने दूँगा उन्होंने कहा इब्रियों के परमेश्वर ने हमसे भेट की है सो हमें जंगल में तीन दिन के मार्ग पर जाने दे कि अपने परमिश्वर यहवा के लिए बलिदान करें ऐसा नहों कि वह हमसे मरी फैलाएं वा तलवार चलवाएं मिसे के राजा ने उनसे कहा हे मुसा, हे हारुन, तुम क्यों लोगों से काम चुरुवाना चाहते हो तुम जाकर अपने अपने बोज को उठाओ फिर फिरोन ने कहा, सुनो, इस देश में वे लोग बहुत हो गए हैं फिर तुम उनको परिश्रम से विश्राम दिलाना चाहते हो और फिरोन ने उसी दिन उन परिश्रम करने वालों को जो उन लोगों के ऊपर थे और उनके सरदारों को यहाँ आग्या दि कि तुम जो अब तक इटे बनाने के लिए लोगों को पुवाल दिया करते थे सो आगे को न देना वे आप जाकर अपने लिए पुवाल इकटा करे तो भी जितनी इटे अब तक उन्हें बनानी पड़ती थी उतनी ही आगे को भी उनसे बनवाना इटो की गिंती कुछ भी न घटाना क्योंकि वे आलसी है इस कारण यह कहकर चिलाते हैं कि हम जाकर अपने परमेश्वर के लिए बलिदान करें उन मनुशों से और भी कठीन सेवा करवाई जाए कि वे उसमें परिश्रम करते रहें और जुटी बातों पर ध्यान न लगाए तब लोगों के परिश्रम करने वालों ने और सरदानों ने बाहर जाकर उनसे कहा फिरोन इस प्रकार कहता है कि मैं तुम्हें पुवाल नहीं गूँगा तुम ही जाकर जहां कहीं पुवाल मिले वहां से उसको बटोर कर ले आओ परंतु तुम्हारा काम कुछ भी नहीं घटाया जाएगा सो वे लोग सारे मिस्टर डेश में तीतर बीतर हुए कि पुलाव के संती खुंटी बटोरे और परिश्रम करने वाले यह कहकर उनसे जल्दी करते रहे कि जिस प्रकार तुम पुवाल पाकर किया करते थे उसी प्रकार अपना प्रतिदिन का काम अब भी पूरा करो और इस्राइलियों में से जिन सर्दारों को फिरोन के परिश्यम कराने वालों ने उनका अभिकारी ठहराया था उन्होंने मार खाई और उनसे पूछा गया कि क्या कारण है कि तुमने अपने ठहराई हुई इटों की गिंती के अनुसार पहले की नाई कल और आज पूरी नहीं कराई तब इस्राइलियों के सर्दारों ने जाकर फिरोन की दोहाई दे कर यह कहा कि तू अपने दासों से ऐसा बरताव क्यों करता है तेरे दासों को पूवाल तो दिया ही नहीं और वे हमसे कहते हैं कि इते बनाओ इते बनाओ और तेरे दासों ने भी मार खाई है परंतु दोश तेरे ही लोगों का है फिरोन ने कहा तुम आलसी हो आलसी इस कारण कहते हो कि हमें यहवा के लिए बलिदान करने को जाने दे और अब जाकर अपना काम करो और पुवाल तुम पूरी करनी पड़ेगी। जब इस्राइलियों के सरदारों ने यह बात सुनी कि उनकी इटों की गिंती न घटेगी और प्रतिदिल उतना ही काम पूरा करना पड़ेगा, तब वे जान गए कि उनके दुर्भागी के दिन आ गए है। जब वे फिरोन के सन्मुट से बाहर निकलाए, तब मूसा और हारून जो उनसे भेट करने के लिए खड़े थे उन्हें मिले। और उन्होंने मूसा और हारून से कहा, यहोवा तुम पर दुष्टी करके न्याय करे। क्योंकि तुमने हमको फिरोन और उसके कर्मचारियों की दुष्टी में ग्रूनित धर्वा कर हमें घात करने के लिए उनके हाथ में तलवार दे रही है। तब मूसा ने यहोवा के पास लवट कर कहा, हे प्रभू, तुने इस परजा के साथ ऐसी बुराई क्यों की और तुने मुझे यहां क्यों भेजा। जब से मैं तेरे नाम से फिरोन के पास बाते करने के लिए गया तब से उसने इस पजा के साथ बुरा ही व्यवाय किया है और तुने अपनी पजा का कुछ भी छुटकारा नहीं किया